समस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर अमित्माहिश्वरी इंटरनाशनल बिजनस ट्रेनर, कॉर्परेट ट्रेनर और मोटिवेशनल स्पीकर आप सभी का स्वागत करता हूँ रिच माइंडसेट और फाइनेशल इंटेलिजनसी की इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूँ 8 ऐसे एलेमेंट्स जिनका इस्तिमाल करके आप अपने फाइनेशल गोल को अचीव कर सकते हैं और अपने फाइनेशल गोल को अचीव करने के लिए कौन कौन से पहिंता से जवाब दें. Number 1. What is your financial goal? आपका financial goal क्या है? financially कितना sound आप होना चाहते हैं? कितना पैसा आप कमाना चाहते हैं? The second. What work or business you want to do? आप कौन सा काम या कौन सा business करना चाहते हैं? Third. On what date will you achieve your financial goal? आप अपने financial goal को किस डेट तक अचीव कर लेंगे या करना चाहते हैं? And the fourth. To achieve your financial goal, what sacrifice you can do? अपने financial goal को अचीव करने के लिए आप क्या-क्या sacrifice करने के लिए तयार हैं? And the fifth and last. Exactly why you want to become rich? सबसे पहले ज़रूर लिखें कि आप अमीर क्यों बनना चाहते हैं? आपका लक्ष क्या है? अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, eight streams of income. आए के आठ ऐसे resource, यदि आप उन में से चार या पांच resource को भी follow करते हैं, तो आप एक बहुत अच्छी income earn कर सकते हैं और अपने long term goal को हासिल भी कर सकते हैं. साथी साथ, richness की journey में ये आठ नियम आपके बहुत काम आने वाले हैं. और ये नियम मैंने लिये हैं, the secret of millionaire mindset and business mantra book से. Eight stream of income में तीन महत्वपूर्ण पहलू हैं. सबसे पहला है active income, दूसरा है passive income, और तीसरा है how to save tax. अगर आप इन तीन चीजों का सही तरीके से अनुकरन करते हैं, पालन करते हैं, तो आप कम समय में अधिक पैसा कमा सकते हैं, और अमीर बनने की इस यात्रा में कम समय में सफलता हासिल कर सकते हैं. So number one, that is earned income, it may be wages, salary, remuneration, as well your self employment based income, ये income के लिए आपको active रूप से कान करना होता है, तभी आप इस income को earn कर पाते हैं. And the next, that is transactional income, आज बहुत सारे लोग केवल transaction के बेस पर बहुत अच्छी earning करते हैं, और ये transactional income क्या होती है, for example, आपको पता चलता है, किसी buyer की requirement है, और वो suppose 1000 bags of cement खरीदना चाता है, और उसकी जो cost है, वो एक लाक रुपे है, और आप ये material किसी और से procure करते हैं, जहां पर transaction करने पर आपको जो होने वाल income होती है, इसको transactional income भी कहते हैं, और इस income में आपकी physical activity, आपका finance, आपका investment और आपका time बहुत कम involved होता है, तो बहुत सारे लोग transactional income पर भी ध्यान देते हैं, and the next, income from interest, और ये भी दो तरह की होती है, एक secured और एक unsecured, secured होती है, जैसे bank की fake deposit, share market से income, bank की deposit पर interest, या आपने किसी को secured loan दिया हुआ है, loan against property, loan against gold, ये सारे जो income होती है, ये secured income होती है, और unsecured income वो होती है, जहाँ पर आपके दिये गए fund की guarantee नहीं होती, suppose आपने किसी relative या किसी friend को loan दिया है, उस पर मिलने वाला interest भी आपकी income का part है, पर ये unsecured income होती है, and the next that is dividend income, अगर आपने किसी company के sharehold किये हुए है, या आपने किसी company में equity shareholding लिये, तो वहाँ से मिलने वाले income, dividend income होती है, और ये income भी passive income का एक part है, क्योंकि rich लोग, financial mindset के लोग, एक बात कहते है, let your money work for you, अपने पैसे को अपने लिए काम पर लगाएं, ताकि आपका पैसा भी पैसा कमाई, और दुनिया के सभी सफल और अमीर लोग, पैसे से पैसा जरूर कमाते हैं, अगर आपके मन में financial literacy से संबंदित, यदि कोई भी प्रशन है, तो comment box में लिखकर मुझे जरूर बताएं, इस वीडियो को अपने friends के साथ जरूर share करें, ताकि वो भी अपने financial goals को achieve क कर सके, friends मेरे जीवन का उद्दिश्य की भारत के हर घर से एक सफल बिजनसमें तयार हो सके, एक एवल तबी संबब है, जब आप और हम मिलकर इस मुहीम को पूरा करेंगे, स्वस्त रहें, मस्त रहें, मैं डॉक्टर अमित मैश्वरी, आपके सुनरे बविश्य की कामना करत हूँ, जय हिंद, जय भारत